पिछले लगातार कई दिनों से छात्रों का कमेंट आ रहा था इग्नू बीएड को लेकर कि इसका एडमिशन फार्म 2023-24 के लिए कब आएगा या कब आता है, वर्ष में एक बार आता है या दो बार आता है, चाहे इग्नू बीएड हो, इग्नू पीएचडी हो या इग्नू Bsc (Nursing) हो, इन सभी का एडमिशन फार्म एक साथ आता है। तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में बता दे रहा हूँ कि 2023-24 के लिए इसका आवेदन फार्म कब आएगा। वीडियो प्रारंभ करने से पहले बता दूं कि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन अवश्य प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी कभी मैं इग्नू संबंधित कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो जाए। तो चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इग्नू में जो एडमिशन साइकिल है वो दो सेशन में होता है। एक को बोला जाता है जनवरी सेशन, एक को बोला जाता है जुलाई सेशन। लेकिन ये ओडीएल या ऑनलाइन के लिए होता है, इग्नू बीएड के लिए, इग्नू पीएचडी के लिए, इग्नू Bsc (Nursing) के लिए नहीं होता है। इन सभी का जो आवेदन फार्म है एक साल में एक ही बार आता है। वो कब आता है, पिछले बार की मैं आपको बता दे रहा हूँ। जो पिछली बार आया था वो मान लीजिए कि 20 या 21 नवंबर, शायद 21 नवंबर को ही आया था 2022 में, ठीक। तो ये था, ये तीनों का एक साथ आवेदन फार्म आया था। कब आया था? 20 या 21 नवंबर 2022 को आया था। फिर 30 दिन के लिए समय रहता है कि आप आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद 10 दिन के लिए या 12 दिन के लिए एक बार फिर से बढ़ा दिया गया। और दिसंबर के बाद 8 जनवरी, 8 जनवरी 2023 को इसका प्रवेश परीक्षा था, यानी एंट्रेंस एग्जाम। इग्नू बीएड में, पीएचडी में और Bsc (Nursing) में आपको एंट्रेंस एग्जाम से गुजरना होगा, जिसे अन्य कोर्स में होता है कि डायरेक्ट एडमिशन हो जाता है, लेकिन बीएड में, पीएचडी में, नर्सिंग में आपको प्रवेश परीक्षा से गुजरना होगा। यानी कि जब ये आता है आवेदन फार्म भरने का, उस समय आप आवेदन फार्म भरेंगे। इसके बाद आपको कुछ दिन के बाद एक एंट्रेंस एग्जाम देना होगा, उसमें पास हो जाएंगे, तब जाके आपका इग्नू बीएड पीएचडी नर्सिंग में एडमिशन हो पाएगा। इस बार की बात बताऊं कि कब आएगा, तो आप एक अनुमान लग गया होगा कि कब आता है। मान लीजिए कि नवंबर के पहले सप्ताह में आ जाए, अक्टूबर के लास्ट में या नवंबर के पहले सप्ताह में कभी भी आ सकता है। यही रेशियो रहेगा, या तो अक्टूबर के लास्ट वीक में या नवंबर के पहले सप्ताह में या दूसरे सप्ताह में आ जाएगा, ठीक है। तो आपको एक अनुमान लग गया होगा कि कब आता है। एक अनुमान लग जाता है तो कोई समस्या नहीं रहता है, तो आप समझ गए होंगे कि कब आएगा। जैसे ही आएगा मैं आपको वीडियो के माध्यम से आप सभी को सूचित कर दूंगा। उस समय आपको मैं विस्तृत रूप से बताऊंगा कि क्या क्राइटेरिया है, योग्यता है, फीस है, ड्यूरेशन है, कैसे अप्लाई करना होता है, कौन अप्लाई कर सकता है, वगैरह वगैरह। आप चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन अवश्य प्रेस कर लीजिएगा, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अन्य जानकारी के लिए आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो।